हेलो फ्रेंड शेशी शुकला.com किचन में आपका स्वागत है आज मैं आपको मीठी पूरी बनाना बताने जा रही हूं तो इसके लिए देखिए मैंने आदा किलो गोर्ड ले लिया और इसको तोड़ लिया है ये 700 ग्राम लगबग आटा ले लिया है और ये दो टी स्पून म अगर आप डालना चाहें तो डाले नहीं तो नहीं डाले अगर नहीं पसंद है तो सबसे पहले हमें गुड़ को मेल्ट करना है आदा किलो गुड़ में हम 200 ml लगबग पानी डालेंगे जितने में की हमारा बस गुड़ मेल्ट हो जाए और अगर आपको फिर पानी कम लगे तो आप अलग से और ले सकते हैं इसमें हम कमी पानी रखेंगे नहीं तो फिर यह बच जाएगा आटा गुतने के बाद तो इसलिए हमें कम से कम पानी रखके इसको मेल्ट कर लेना है तो आदा किलो गुड़ में 200 ml पानी इनफ रहता है तो चलिए पहले इसको गुड़ को म हमी सौफ भी डाल देंगे हैं कुड़ें यू भी डाल देंगे जो हमने गरी Πiar को कद्दुकस कर लिया था या आपकी पास डेसी करते को को नट है तो आप भी ले सकते हैं अच्य से मिक्स करेंगे इसको मोयन इसके साथ मिन पान्य साथ में अच्छे से मिक्स हो जाएग और स अब हम थोड़ा थोड़ा ये गुड़ का पानी जो हमने मेल्ट किया था इसको डालके और इसको गूठते जाएंगे थोड़ा थोड़ा ये डालेंगे ताकि गीला ना हो अभी गरम है इसलिए मैं चम्मस्य करें उसके बाद मैं इसको हाथ से अच्छे से गूठ हूंगी इसल आटे से बनती है तो इसको कुछ मीटा खाने का मन हो रहा है तो खा सकता है और बच्चों को ये बहुत पसंद आती है तो एक बार आप बना के जरूर ट्राइब और ये आप अगर एक बना लेते हैं तो आप 10-15 दिन इसे अराम से खा सकते हैं खराब नहीं होती है जल्दी तो आप आराम से बहार रखें दस-फंदरा देन तक चल जाएगी जो चलिए हमाटा गूठ लेते हैं ये देखे फ्रेंड पूरा जो हमने बुड़ का पानी तयार किया था पूरा लग गया है इसमें और इसी में मुझे लगता है ये बुठ जाएगा और अगर आपको लग मुझे नौर्मर कानी लेनी की जरूब नहीं पड़ी है तो जो रेशिय में बताया उसे इसाफ से अगर करेंगे तो नहीं जरत पड़ेगी और अगर पढ़ती है तो आप डाल सकते हैं और आप इसमें च्छोटी से और भी ड्राइफ्रूट काटके डाल सकते हैं जैसे काज मिनट के लिए उसके बाद में बताऊंगी आपको कैसे बनानी है मीथी पूरिया यह देखें फेंट 15-20 मिनट हो गया है और आटा हमादा थोड़ा सेट हो गया है अब हम इसके पुए बनाएंगे तो पुए बनाने से पहले हम इसके गोले काट लेते हैं गोले हमें इसको न कर नलेंगे फिर हम पूरी कीतर है से बेले लेंगे तो चलीए पहले लोया काट लेते हैं यह देखेव फेंड इसके गोले तैयар कर लिए अब हम हम इसकी फोरी यह इतना हम इसको बेल देगे लेंगे पहले रखते जाते हैं और एक सब्सक्राइब के आप भी में चाहेंगे पूडियां ताइब सब्सक्राइब पूरिया चपके अगर चपले के तो अगर रिफाइन लगा सकते हैं रिफाइन यह भी कुछ भी यह देखे फ्रेंड हम लिख में तेल डाल दिया है कड़ाई में और गरम हो गया है अब हम इसको डालते रहेंगे एक एक करके और बहुत टेज गरम तेल नहीं करेंगे गरम होने के बाद हम जैस की फ्लेम जो है धीमी कर देंगे ताकि पूरिया अंदर तक अच्छे से पक जाए तो बीच से कच्छी रहेंगी इसलिए हमें फ्लेम को अराम अराम से इसको तलना है अच्छे से पक जाएं आप जितनी बड़ी कढ़ाई है उसे साब से डाल दीजे यह देखें ऐसे हम इसको पलट लेंगे और पलटने के बाद हम दूसरी डाल देंगे यहने चोटी कढ़ाई रखी है तो इसलिए मैं दो दो से जादा नहीं डालूंगी तो ऐसे हम सारी तल लेंगे यह वाली पूर अच्छी बनती है यह पूरी आइसी ही मीठी पूरिया यह देखें हम ऐसे इसको अच्छा सा थोड़ा सा पूरी से ज्यादा डाग कलर करेंगे और इसको निकाल लेंगे ऐसे हम सारी मीठी पूरियों को तलते जाएंगे फ्रेंड यह देखें ऐसी मैं सारी मीठी पूरियों तल लेती हूं फिर आपको प्लेटिंग करके दिखाती हूं यह देखें फ्रेंड मैंने आम कट हैल और लसन के अचार के साथ इसको सर्व किया है और आपको अगर चटनी सॉस किसी के साथ भी खाना है या ऐसे रूखा भ यह एंटिटी कमी रखेगा ताकि आपका ना गुड़ बचे ना पानी बचे और आटे में अच्छे से मिक्स हो जाए तो आपको मेरी रेसिपी पसंद लाइए तो लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें और कमेंट करके मुझे दुरूर बताएं मिलते हैं फ्रेंड न